तो स्टूडेंस जैसे कि आप सब जानते हैं कि हमने NDA के स्टूडेंस के लिए एक MCQ डिसकुर्शन सीरिस को स्टार्ट किया है अज उसी सीरिस को आगे फोवर्ड करते हुए आपके लिए मैं कुछ नए MCQ लेकर आई हूँ जो की रहेंगे हमारे सोलर सिस्टम के ओपर ठीक है तो अगर मैं बात करूँ हमारे जोग्रॉफिक के सिलेबस की तो उसमें हमें सोलर सिस्टम जो टॉपिक है ये मेंशन नहीं किया गया है ठीक है अगर मैं जोग्रॉफिक के सिलेबस की बात करूँ तो हमारा उसमें फर्स टॉपिक रहता है Earth, its shape and size Next है हमारा Longitude, Latitude वैसे आगे Concept of Time और आगे का हमारा जो syllabus है वो चलता रहता है ठीक है बात करूँ Solar System की तो ये उसमें mention नहीं किया गया बट क्या हुआ जो हमारा Last Year exam हुआ था 2021 में उसमें Solar System के उपर ये First Question जो मैंने या लिखा है ये पूछा गया था ठीक है इसी तरीके से 2007 में भी और 2009 में भी ये Question Solar System में से देखने को मिले हैं ठीक है तो मैंने सोचा कि आपके लिए एक हमें जो lecture है वो Solar System के उपर भी रखना चाहिए तो वैसे ही आज मैं आपके लिए कुछ important MCQs लेकर आई हूँ उसके साथ हमारे Solar System के उपर जो भी important points रहते वो सारे हम आज के इस lecture में cover करेंगे ठीक है तो चलिए जादा time waste ना करते हुए हम start करते हैं हमारे आज की ये MCQs को ठीक है तो first MCQ है हमारा which among the falling planet is largest in size आप देख सकते हैं कि ये जो MCQ है ये जो question है ये हमें 2021 में ND के exam में पूछा गया था ठीक है अगर आपके पास previous question papers है तो आप उसमें ये चीज़ देख सकते है कि ये question हमें वहाँ पे मिलेगा ठीक है तो देखिए क्या है option में Earth, Venus, Mars और option D है हमारे पास Mercury तो बताइए मेरे को कि इन में से कौन सब planet जो है वो size में largest है ठीक है किसका size क्या है बड़ा है तो अर्थ का है Venus का, Mars का या फिर मरकरी का आप यहाँ उपर solar system की figure में देख सकते हैं और मुझे बताइए कि किसका size बड़ा है देखिए अगर मैं बात करूँ Earth की अर्थ की तो यह Venus, Mars और मरकरी यह तीनों अर्थ से छोटे planet है अगर size में size की बात करूँ तो size में यह तीनों planet क्या है अर्थ से छोटे है ठीक है तो हमारा जो right answer है इसमें वो रहेगा option A, Earth तो अब मैं अगर बात करूँ कि सबसे छोटा planet कौन सा है उसके बाद increasing order में आप इसको देख सकते हैं और सबसे बड़ा Jupiter ठीक है जो कि हमें सबसे last में सबसे बड़ा planet है वो दिखेगा ठीक है तो देखें Mercury, Mercury के बाद हमारा उससे बड़ा जो planet है वो है Mars उसके बाद Venus, उसके बाद Earth then Neptune, उसके बाद Uranus and then Saturn और last में हमारा जो सबसे बड़ा planet माना जाता है वो कौन सा है Jupiter ठीक है तो यहां से आप इसके sequence को देख सकते हैं या फिर उसको screenshot भी ले सकते हैं कि सबसे छोटा planet कौन सा है और उसके बाद sequence में अगर हम बात करें तो सबसे बड़ा planet कौन सा है ठीक है तो देखिए Mercury, Mars, Venus यह Earth से छोटे है इसलिए हमारा अगर हम एज उस साइज की बात करें तो साइज में हमारा Earth जो planet है वो सबसे उपर रहेगा हमारे Mercury, Mars और Venus में से ठीक है तो इसको हम अगर diameter के according में बात करूँ तो यहां पर देख सकते हैं Mercury का कितना diameter है, Mars का कितना है यह आप screenshot भी ले सकते हैं इसका कि कितने कितने diameter की यह हमारे planets है और with the help of diameter हम यह चीज़ फाइंड आउट कर सकते हैं कि कौन सा planet हमारा छोटा है और कौन सा planet हमारा सबसे बड़ा planet है चीक है तो चलिए देखते हमारे और next question क्या है according to international astronomical union which one of the following has lost its status as a planet यह question हमें 2007 में पूछा गया था तो देखिये option है हमारे पास Jupiter, option B है Uranus, option C है Neptune and option D है Pluto अब यह question के अगर मैं बात करूँ तो यह बहुत easy question है इसका answer कोई भी student जो बहुत easily दे सकता है देखिये क्या question है according to international astronomical union which one of the following has lost its status कौन से planet का जो status है वो lost हो गया था तो बताएं कौन सा था सब जानते हैं कौन सा था Pluto ठीक है तो option D is the right answer ठीक है option D is the right answer next question के और move करते हैं next question है which among the falling planet is smaller in size than the earth अगर मैं बात करूँ हमारी earth अर्थ की ठीक है तो earth से जो छोटा planet है वो कौन सा है हमने अभी उपर जो है ascending order में पूरी sequence है हमने सभी planets को study किया ठीक है तो देखें Neptune Venus Saturn Uranus तो बताईए जो अर्थ से छोटा है वो है कौन सा है कौन सा option हमारा सही रहेगा इसमें तो option B is the right answer option B is the right answer यह जो Neptune Saturn और Uranus यह हमारी अर्थ के बाद वाले planets आते है ठीक है तो देखें एक बार फिर से हम उसी ascending order वाली sequence को देखते है Mercury Mars Venus और Earth तो देखें इन्होंने क्या पूछा था Earth से जो छोटे size वाला planet है बिल्कुल उसके पीछे तो कौन सा है वो Venus ठीक है तो जो मारा right answer है वो रहेगा option B जो कि क्या है Venus ठीक है और यह question देख सकते हैं आपकी 2009 में एंडिया के एक्जाम में पूछा गया है तो आप देख रहे हैं कि किस तरीके से 2021 में भी sorry 2007 में भी और 2009 में भी हमें जो है solar system के ओपर questions पूछे गए तो आपको यह नहीं करना है कि solar system वाले topic को छोड़ देना आपको यह सारे concepts को भी clear होने चाहिए ताकि आप अपने paper को अच्छे से दे सको चीक है तो देखे question क्या है which one of the falling is a dark plane card maria found option A है earth option B है Mars option C है Jupiter and option D है moon तो देखे students जो हमारा right answer इसमें रहेगा वो कौन सा रहेगा option D यह जो maria है यह कहां पर found किया गया हमारे moon के ओपर moon के ओपर आप इसको जो है figure के through देख सकते हैं यह जो यह वाला जो part है ठीक है यहां पर हमें क्या है चोटे चोटे यहां पर points दिख रहे हैं इस type के इसको हम क्या कहते हैं craters क्या कहते है c-r-a-t-e-r-s craters ठीक है अगर मैं बात करूँ maria maria की तो यह चीज़ क्या है यहां पर black black color के spots दिखते हैं हमें क्या दिखते हैं black color के spots इस तरीके से यहां पर spots हैं जिनको हम क्या कहते हैं maria ठीक है इस तरीके से हमारे moon के ऊपर कुछ spots देखने को मिलें जिसको हम क्या कहते हैं maria ठीक है तो जो हमारा right answer रहेगा वो कौन सा रहेगा moon क्या रहेगा option d ठीक है चलिए next question के और move करते हैं next question है हमारा Jupiter completes one circuit of the sun in option A है 13 years option B है 12 years option C है 16 years and option D है 10 years तो बताइए यह जो Jupiter है यह अपने circuit को कितने years में complete करता है कितने years में complete करता है 13 years में 12 years में 16 years में या फिर 10 years तो option B is the right answer option B is the right answer कितने years में complete करता है 12 years में ठीक है 12 years में अब देखिए Jupiter के ओपर कुछ और important points हम discuss कर लेते हैं एक तो क्या है the largest planet in the solar system यह जो Jupiter planet है यह हमारे solar system का सबसे largest planet माना जाता है जैसे कि हमने ओपर sequence में study किया ठीक है आगे है the great red spot is seen in Jupiter ठीक है उससे next point के आगर मैं बात करो तो Jupiter takes 12 earth years कितना time ले रहा है 12 earth years to make one revolution around the sun मतलब कि sun sun के around हमारे planets है ठीक है इस तरीके से हमारे जो planets है तो उसमें जो Jupiter है Jupiter है वो कितना time ले रहा है 12 earth years ले रहा है अपने इस round को इस round को complete करने में 12 years ले रहा है ठीक है उसके बाद है the fastest rotating planet in the solar system और यह सबसे ज्यादा fastest rotating planet माना जाता है हमारे solar system का ठीक है next the planet with the strongest magnetic field and gravitational force और यह जुपिटर has 79 known moons वहत ही important point है क्या point है हमारा कि Jupiter के कितने कितने moons हैं जिनको वो मतलब की find out कर पाए है 79 उनके known moons है ठीक है और उसमें से आगर मैं बात करूं यह जो गन्यामिद is the largest and the most massive of the Jupiter planet ठीक है तो यहां से आपने देखा कि जो हमारे Jupiter planet है यह largest भी है सबसे जादा दूसरा यह fastest rotating planet है थर्ड हमने देखा कि 12 earthly years लेता कि अपनी इस revolution को complete करने में उसके बाद इसके कितने moons है 79 known moons है इनके ठीक है next है हमारा which among the falling planet is also known as valid planet क्या question है कि आपके पास आपके पास क्या दिये गए है options दिये गए है Venus, Mars, Jupiter और Uranus आपको क्या चीज़ बताने है कि इन में से कौन से planet को हम जो है valid planet भी कहते हैं ठीक है तो बताइए कौन से वाले planet को हम valid planet कहते है Venus को, Mars को, Jupiter को या फिर Uranus को तो कौन सो option सही रहेगा cadets जो हमारा right answer रहेगा वो रहेगा option A, Venus ठीक है Venus को हम जो है वीडल प्लानेट के नाम से भी जानते हैं ठीक है तो हमारा जो right answer रहेगा वो रहेगा Venus तो देखते हैं कि Venus के उपर और किस टाइप के questions हमें examiner पूछ सकता है ठीक है ज़रूरी भी नहीं है कि आपसे कुछ difficult questions पूछे जाएंगे में भी आपसे easy questions पूछे जाएं जैसे कि हमें 2021 में पूछा गया था simple size के ओपर question पूछा गया था ठीक है बट फिर भी आपको जो है knowledge होनी चाहिए अपने solar system की तो चलिए देखते है Venus क्या है Venus is earth's twins in size मतलब कि जैसे हमारी earth दिखती है जितना हमारा earth का size है वैसे ही हमारी Venus का मतलब size दिखता है ठीक है तो इसको जो है sister planet of earth के नाम से भी जाना जाता है देखे आगे है Venus is the hottest planet in our solar system और यह क्या है सबसे जादा hottest planet है हमारे solar system का ठीक है it is the brightest planet in the solar system hottest भी है और brightest भी है ठीक है it is also sometime refer to as the sister planet sister planet to earth ठीक है आपने क्या चीज़ देखी एक तो यह hottest है दूसरा brightest है और third इसको जो है sister planet to earth भी कहते है ठीक है उसके बाद Venus is refer to as the morning star and evening star morning star evening star सबने सुना हुआ है तो वो किस से related है वो किस चीज़ को refer करते है हमारे Venus planet ठीक है Venus को it is surrounded by a thick cloud cover hence known as the violet planet अब देखिए जिसके पर हमें question पूछा गया था वो क्या है एक thick cloud cover है जिसको हम क्या कहते है violet planet ठीक है तो यह था हमारा Venus के ओपर कुछ important points उसके साथ आप देख सकते कि it is the second planet from the sun यह तो सब जानते कि यह second planet है हमारे उसका solar system का then it also rotates clockwise on its axis like Uranus ठीक है और यह कै से rotate करता है clockwise ठीक है जैसे कि हमारा Uranus प्लानेट भी rotate करता है next है esteride were found between the orbit of esteride सबने सुना हुआ है तो जब हम अपने solar system को study करते हैं तो उसमें एक asteroid belt हमें देखने को मिलती है तो बताइए वो जो asteroid belt है वो कौन-कौन से planet के बीच में देखने को मिलती है option A है Saturn and Jupiter option B है Mars and Jupiter option C ह है Earth and Mars and option D है हमारे पास Centrum and Uranus तो बताइए कौन सा अंसर सही रहेगा cadets देखिए क्या है asteroid were found between the orbit of किसके बीच में option B is the right answer Mars and Jupiter के बीच में ठीक है अब हम इसको एक figure के छू देखते हैं कि यह जो asteroid belt है asteroid belt है यह कहां पर देखने को मिल रही है हमें तो यहां आप figure में देख सकते हैं कि यह है हमारा Mercury Mercury planet Mercury के बाद यह Venus उसके बाद Earth फिर हमारा Mars and then यह जो हमें दिख रही है यह हमारी asteroid belt ठीक है तो यह वाला planet था हमारा Mars उसके बाद यह जो planet है इसका क्या नाम है Jupiter तो मतलब यह asteroid belt क इसके बीच में है Mars और Jupiter के बीच में उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो Neptune जो हमारा Neptune planet है उसके बाद एक और इसी तरीके से belt हमें देखने को मिलती है जिसको हम बोलते है क्वीपर belt ठीक है तो चलिए next question के और move करें next question है which is the hottest planet of our solar system option A है Venus option B है Pluto option C है Mars and option D है Mercury तो कौन सब planet हमारा जो है सबसे hottest planet माना जाता है solar system का तो जो मारा right answer है students वो रहेगा option A मतलब की Venus ठीक है तो चलिए next question के और चलते हैं which planet has a near similarity of size and mass like that of the Earth question में क्या पुछा गया है which planet which planet has a near similarity of size a near similarity of size ठीक है and mass like that of the Earth जैसे हमारी Earth का size और mass है ठीक है जैसा हमारी Earth planet का size और mass है वैसा size और mass कोन से planet का है हमारे Mercury planet का, Mars का, Venus का या फिर Jupiter का तो जो हमारा right answer है students वो क्या रहेगा तो option C is the right answer, ऐसा size और mass हमें कौन से planet का देखने को मिलता है Venus planet का, ठीक है क्योंकि आपने उपर भी देखा न कि इसका जो size है वो कुछ Earth की जैसा दिखता है हमें और इसको जो sister planet to Earth भी कहा जाता है तो देखें जो हमारा right answer रहेगा वो रहेगा Venus, ठीक है Venus is Earth twin in size और Venus is the hottest, brightest planet जो के हमने उपर study किया और इसको sister planet to Earth भी कहा जाता है, morning star and evening star यह सारी चीज़े हमने उपर discuss कर लिए है तो चले हम next question क्यों चलते है which planet is called red planet due to its rock iron oxide option A है Mars, option B है Jupiter, option C है Saturn and option D है Venus तो बताईए which planet is called red planet और यह red planet क्यों कहा जाता है, due to its rock iron oxide इसमें rock iron oxide होता है, इसलिए इसको red planet की नाम से जाना जाता है तो कौन सा planet है, option A is the right answer तो इसके उपर अगर मैं कुछ points आपको discuss करें तो देखें क्या है, Mars is reddish in color यह कैसा है, reddish in color है, इसलिए इसको red planet की नाम से भी जाना जाता है and it is red in color due to the presence of iron oxide अगर question आप से पूछा जाए कि इसका जो color red है, वो क्यों है तो क्यों है due to the presence of iron oxide तो next time, Mars has two moons अब Mars के कितने moons है, two moons है और उनका नाम क्या है, यह देखिए, Phobos and Damos ठीक है, इसके दो moon है और उनके नाम यहाँ पर already mentioned है तो चली, next question क्यों चलते है हिपोकेंप is the moon of which planet ठीक है, अब हमारे हर एक planet के अपनी-अपनी satellites है, अपनी-अपनी moon है तो अगर मैं बात करूँ, हिपोकेंप की तो हिपोकेंप is the moon of which planet हिपोकेंप is the moon of which planet option A है, Jupiter option B है, Neptune option C है, Uranus and option D है, हमारे पास, Settron तो बताइए, कौन सा option सही रहेगा हमारा इसमें यह जो हिपोकेंप, satellite है, moon है यह हमारे कौन से planet की है तो option B is the right answer कौन से planet की है, Neptune की ठीक है, तो चली, Neptune की बारे में भी कुछ study कर लेते है, Neptune is the 8th and the farthest known planet from the sun in the solar system ठीक है, क्या है यह 8th planet and the farthest known planet from the sun in the solar system Neptune is the god of the sea, based on Roman mythology, ठीक है किसके basis पे यही, Roman mythology के उपर तो कि क्या है god of the sea और Neptune के कितने moons है 14 known moons है, उसमें से hippocamp is the moon of Neptune और यह hippocamp, hippocamp को कब discovered किया गया था, students question आप से पूछा जा सकते कि बताईए, यह जो hippocamp moon था, इसको कब discovered किया गया था तो कब discovered किया गया था 1st July 2013 में कब 1st July 2013 में ठीक है, it was discovered by और इसको जो discovered करने वाले person थे, उनका क्या नाम था astronomer जो थे, उनका क्या नाम था Mark Shalter, ठीक है Neptune has the longest year और इसका एक longest year होता है, ठीक है उसके साथ अगर मैं बात करो, the great dark spot can be seen in Neptune एक उसमें great spot हमें देखने को मिलता है, Neptune प्लानेट में ठीक है, वैसे ही, Auburn is the moon of which one of the falling planet? जैसे, hippocamp, हमने देखा कि किसकी satellite है, किसका moon है वैसे ही बताईए, Auburn is the moon तो जो मारा right answer हैगा, वो रहेगा student, option A is the right answer, क्या रहेगा, option A is the right answer, जो ये Auburn moon है, ये किसका है Uranus planet का, ठीक है तो देखते हैं कि Auburn के बारे में और ऐसे कौन सी चीज़े हैं, जो हमें याद रिखनी चाहिए, तो Auburn is the moon of Uranus and it is discovered by William Hatchell in the 1787, और ये कब discovered क्या गया था, 1787 में और किन के द्वारा, William Hatchell के द्वारा, ठीक है, the mean distance of Auburn from the center of Uranus is about कितना है 582,600 km, ठीक है Auburn is the second largest and the most massive of the Uranian moons next question क्यों चलते हैं next question है हमारा which of the following planet is known as a gas giant, इसमें से कौन से planet को gas giant के नाम से भी जाना जाता है Earth, Mercury, Venus या फिर Jupiter तो किसे कहा जाता है gas giant तो देखिए, जो मारा right answer है students, वो रहेगा Venus, the right answer is Venus, च्छेक है चलिए, आगे है the gas giant, sorry जो हमारा right answer है, वो रहेगा option D, जो कि क्या है Jupiter, ठीक है तो यह जो gas giant है हमारा solar system के अगर बात करो तो इसमें चार planets देखिए Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune ठीक है, यह क्या है हमारे solar system के large planets माने जाते हैं, इसके पीछे जो हमारे Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune ठीक है, उसके अलावा inner terrestrial planets कोन से है, हमारे और outer planets या फिर jovian planets कोन से हैं, तो इनमें हमने अलग से एक table में mention किया हुआ है, कि जो हमारा Mercury, Venus, Mars और Earth है, वो कोन से planet है, हमारे inner planets को या फिर उनको terrestrial planets को, चीक है, अगर मैं बात करूँ, outer planets की और jovian planets की, तो उसमें आ जाते हैं हमारे Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune, तो आप यहां से screenshot इसका ले सकते हैं कि कोन से हमारे terrestrial planets में आते हैं, और कोन से हमारे outer या जूवियन planets में आते हैं, चीक है, तो देखिए, next है हमारा who discovered the solar system, हमारे solar system को discovered किस ने किया, option A है, मर्फी option B है, Newton, option C है, copper nickels and option D है, वास कोड़ी गामा, तो जो हमारा right answer इसमें students वो कौन सा है, option C is the right answer, जो कि क्या है copper nickels, इन्होंने क्या किया था, हमारे solar system को discovered किया था, ठीक है, और उसके बाद, क्या है, he discovered the model of the solar system and the path of the planets, मतलब कि इन्होंने solar system को discovered किया था, उसके साथ, इन्होंने, जो हमारे planets के path है, उनका जो orbital plane है, उसको भी इन्होंने क्या किया था, discovered किया था, चीक है, and option 3 is the right answer, next question है हमारा, the two planets having no satellite are mercury and venus, mercury and saturn, earth and Jupiter, Venus and Mars, तो बताईए, कौन से ऐसे planet है, जिनकी कोई भी satellite नहीं है, कोई भी satellite नहीं है, तो चलिए, ये चीज़ डिसकस करने से पहले मैं आपको बता दू, सभी planets की satellites, कितनी-कितनी है, ठीक है, तो देख सकते हैं आप सबसे पहले, जुपिटर की, कितनी है, 79 satellites हैं, उसमें से 53 तो confirmed है, और 26 जो है, वो provisional है, confirm कितनी है, 79, ठीक है, जिनको हम कहा रहे थे, पीछा भी पढ़ रहे थे, कि जुपिटर की 79 known moons है, तो known moons मतलब की, जो confirmed हो चुके हैं, जो की, मतलब confirm कर दिये गए हैं, और बाकी 26 जो है, वो provisional में आभी, सेटरन में क्या है, 82 satellites हैं, जिसमें से 53 confirm है, और 29 क्या है, provisional है, वैसे ही Uranus में 27 satellites हैं, Neptune की 14 हैं, Mars की 2 हैं, और वो 2 कोन हैं, वो हमने उपर discuss किया, अर्च की एक ही satellite है, सब जानते हैं, वीनस और मरकरी के अगर मैं बात करूँ, तो इसकी कोई भी satellite नहीं है, तो जो हमारा right answer रहेगा, वो क्या रहेगा students, कौन सा रहेगा, Venus and Mars, ठीक है, तो ये थे हमारे आज के कु topics हैं, हम उनको भी one by one, इसी तरीके से MCQ discussion series आपके लिए लेकर आएंगे, और उसमें हम cover करते रहेंगे, ठीक है, तो students जुडे रहेगा हमारे साथ ही, और आगर आप इसकी PDF को डाउनलोड करना चाहते हैं, तो आप हमारी app पर visit कर सकते हैं, उसका link हम अपने description box में डाल और वहां से आप हमारी app कीरन commerce zone पर जाकर इस PDF को डाउनलोड कर सकते हैं, इसको दोबारा से practice कर सकते हैं, ठीक है, तो जाए हिन students, जाए भारत